LPG Gas Subsidy 2022 अब मिलेगी 303 रूपए तक की सब्सिडी, जल्दी करें ये का LPG Gas Subsidy 2022। LPG gas cylinder का प्रयोग आज के समय में प्रत्येक गृह में खाना पकाने हेतु किया जा रहा है। एलपीजी गैस सिलेंडर उपयोगकर्ताओं के लिए बता दें, एलपीजी गैस पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा प्रदान की जाती है। एलपीजी गैस सिलेंडर का प्रयोग करने वाले सभी उम्मीदवारों के लिए कोरोना काल में घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर की सब्सिडी खत्म कर दी गई थी और इसी वजह से सभी उम्मीदवारों के लिए घरेलू गैस सिलेंडर की नई रिफिल पर सब्सिडी प्रदान नहीं की गई है। आप सभी उम्मीदवारों के लिए बता दें, उज्ज्वला योजना के तहत लाभ प्राप्त करने वाले सभी लाभार्थियों को केवल LPG Gas Subsidy 2022 प्रदान की जाती है। लेकिन नवीनतम अपडेट्स के मुताबिक केंद्र सरकार द्वारा घोषणा की गई है कि प्रत्येक घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर की उपयोगकर्ताओं के लिए नई रिफिल प्राप्त करने पर सब्सिडी प्रदान की जाएगी। एलपीजी सब्सिडी 2022 प्राप्त करने के पश्चात सभी निम्न वर्ग एवं मध्यम वर्गीय उम्मीदवार 303 रुपये तक की एलपीजी गैस सिलेंडर पर बचत कर पाएंगे। LPG Gas Subsidy 2022 घरेलू गैस सिलेंडर एलपीजी उपयोगकर्ताओं के लिए पहले पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा नई रिफिल प्रयोग करने पर सब्सिडी प्रदान की जाती थी, लेकिन कोरोना वायरस दौरान एलपीजी गैस सिलेंडर का प्रयोग करने वाले प्रत्येक व्यक्ति के लिए सब्सिडी प्रदान करने का प्रावधान बंद कर दिया गया था। लेकिन वर्ष 2023 प्रारंभ होने के साथ साथ ही घरेलू गैस सिलेंडर का उपयोगकर्ताओं के लिए एलपीजी सब्सिडी फिर से प्रारंभ की जा सकती है। एलपीजी गैस सिलेंडर सब्सिडी बंद होने के पश्चात केवल केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही उज्ज्वला योजना के तहत लाभ प्राप्त करने वाले लगभग 242 करोड़ लाभार्थियों को एलपीजी गैस सिलेंडर सब्सिडी 2022 का लाभ प्राप्त हो पाया है। आप सभी उम्मीदवारों के लिए बता दें, घरेलू गैस सिलेंडर की कटौती के पश्चात केंद्र सरकार को लगभग ग्यारह हजार छह सौ चौवन करोड़ रुपए की बचत हुई। इस बचत के दौरान प्राप्त जानकारी के अनुसार ऐसे में इस नए साल से सरकार सभी घरेलू गैस सिलेंडरों की नई रिफिल पर सब्सिडी दे सकती है। प्रत्येक उम्मीदवार को 303 रुपये की बचत होगी। आप सभी उम्मीदवारों के लिए बता दें, घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर का प्रयोग करने वाले सभी उम्मीदवारों के लिए पिछले वर्ष कोरोना का लिखे दौरान सब्सिडी प्रदान करने का प्रावधान बंद कर दिया गया था। सब्सिडी प्रदान करने का प्रावधान बंद करने के पश्चात केंद्र सरकार को ग्यारह हजार छह सौ चौवन करोड़ रुपए की बचत हुई थी, जिसके द्वारा नवीनतम प्राप्त जानकारी के अनुसार माना जा रहा है कि केंद्र सरकार के द्वारा वर्ष 2023 प्रारंभ होने के पश्चात ही इस नए साल से सरकार सभी घरेलू गैस सिलेंडरों की नई रिफिल पर सब्सिडी दे सकती है। अभी सिर्फ उज्ज्वला योजना का लाभ प्राप्त करने वाले प्रत्येक उम्मीदवारों को सब्सिडी प्रदान की जा रही है। अगर घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर का उपयोगकर्ताओं को भी सब्सिडी प्रदान की जाएगी तो ऐसे में घरेलू गैस सिलेंडर उपयोगकर्ता सभी मध्यम वर्ग एवं निम्न वर्गीय उम्मीदवार प्रत्येक माह प्रदेश गैस सिलेंडर पर 303 रुपये बचा पाएंगे।
एलपीजी गैस न्यू कनेक्शन आवेदन करने हेतु महत्वपूर्ण दस्तावेज। एलपीजी गैस नई कनेक्शन के तहत आवेदन करने वाले समस्त उम्मीदवारों के पास नीचे दिए गए दस्तावेजों का होना अनिवार्य है। Passport size photo, Aadhaar card, ration card, हस्ताक्षर, फिंगरप्रिंट, बैंक पासबुक, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, समग्र आईडी आदि। LPG Gas Subsidy 2022 कब प्रदान की जाएगी? केंद्र सरकार के द्वारा संचालित की जाने वाली उज्ज्वला योजना का लाभ प्राप्त करने वाले लगभग हमारे देश के 242 करोड़ लाभार्थियों को नए रिफिल खरीदने पर एलपीजी गैस सब्सिडी प्रदान की जाती है। लेकिन आप सभी उम्मीदवारों के लिए बता दें, वर्ष 2023 प्रारंभ होने के साथ साथ ही घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर उपयोगकर्ताओं को भी एलपीजी गैस सब्सिडी का लाभ प्रदान किया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा मिली जानकारी के अनुसार वर्ष 2023 के प्रारंभ होने के साथ साथ ही सभी उम्मीदवारों के लिए HP gas, Indian, MPRL, Bharat petroleum, Indian Oil आदि के घरेलू गैस सिलेंडर पर अनार फल खरीदने पर एलपीजी गैस सब्सिडी प्रदान की जाएगी। एलपीजी सब्सिडी प्राप्त करने के पश्चात यह सब्सिडी एक सप्ताह के अंदर सभी पंजीकृत बैंक खातों में स्थानांतरित कर दी जाएगी। नए एलपीजी गैस कनेक्शन हेतु आवेदन कैसे करें? नया एलपीजी गैस कनेक्शन प्राप्त करने हेतु सर्वप्रथम आपको आधिकारिक website H T T P S colon slash slash moping dot gov dot I N slash N पर जाना है। आधिकारिक वेबसाइट पर जाने के पश्चात होम पेज पर प्रदान किए गए न्यू मेंबर के विकल्प पर क्लिक करें। जैसे ही आप सभी इस विकल्प पर क्लिक करेंगे, अब आप सभी की स्क्रीन पर पात्रता की जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। उपलब्ध कराई गई जानकारी के अनुसार यदि आपके पास वर्तमान में कोई एलपीजी गैस कनेक्शन नहीं है तो प्रदान की गई लिंक पर क्लिक करें। लिंक पर क्लिक करने के पश्चात ओपन हुई नई विंडो पर सभी उम्मीदवारों के लिए अपना पंजीकृत मोबाइल नंबर वेरीफाई कराना होगा। उसके पश्चात आप सभी के सामने आवेदन फॉर्म प्रदर्शित हो जाएगा, जिसमें पूछे गए समस्त महत्वपूर्ण विवरणों को पूर्ण करें। सभी जानकारियों को पूर्ण करने के पश्चात बायोमेट्रिक और महत्वपूर्ण दस्तावेजों को अपलोड करें। अंतिम चरण में दिए गए कैप्चा कोड को दर्ज कर सबमिट के विकल्प पर क्लिक कर दें। जाएगा एलपीजी गैस सिलेंडर सब्सिडी हेतु आवेदन करने के लिए आधिकारिक वेबसाइट कौन सी है? आधिकारिक website H T T P S colon slash slash moping dot gov dot I N slash N L P G gas cylinder पर सब्सिडी कब से प्रदान की जाएगी? घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर पर नई रिफिल खरीदने के पश्चात आपको सब्सिडी वर्ष 2023 के पश्चात ही प्रदान की जाएगी।